हेलो एवरीवन, ये एक नई सीरीज स्टार्ट हो रही है जिसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं, जितने भी चैप्टर्स हमने पहले पढ़े हैं या सेवेंथ के जितने भी चैप्टर्स हैं उनको एक तो एनसीईआरटी के थ्रू पढ़ेंगे, दूसरा जितने भी क्वेश्चन आंसर्स हैं जो पीछे दे रखे हैं या बीच में से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको अच्छे से देखेंगे। और टारगेट रहेगा कि फेब्रवरी तक ये सारे हो जाएं ताकि एग्जाम्स जब भी हों तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिले। एंड द सेम वे जैसे मैं करवाती हूँ, मैं एनसीईआरटी से पढ़ाऊंगी, बट दिस टाइम जो लोग बिल्कुल नए हैं और मेरी पुरानी वीडियोस जिन्होंने देखी हैं, आप मुझे देख सकोगे, तो एक you know एक इंटरेक्शन रहेगा, थोड़ा सा एक क्लासरूम वाली फीलिंग रहेगी। Now this chapter is nutrition in plants. हमने पढ़ना है कि प्लांट्स में जो मोड होता है Nutrition का वो कैसे होता है, किस तरह से प्लांट्स न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। ठीक है, अब देखो दो वर्ड होते हैं, Nutrition एंड न्यूट्रिएंट्स। अब हम इन दोनों के डिफरेंस को भी समझेंगे। सिक्स्थ क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि जो फूड होता है वो सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए एसेंशियल होता है। ठीक है, हम लोगों ने क्या देखा था कि food is essential for all living organisms, कि कोई भी हो, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हो, सबको खाना चाहिए होता है। हमने एक और चीज़ देखी थी सिक्स्थ क्लास के शुरू के चैप्टर्स में कि carbohydrates, proteins, fat, vitamin and minerals, ये सब क्या होते हैं, कंपोनेंट ऑफ फूड कहलाते हैं। ये सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं, कंपोनेंट ऑफ फूड, मतलब फूड के अंदर ये सारी चीज़ें मिलती हैं। एंड यस, हमारी बॉडी को इस सब की ज़रूरत होती है। अब देखो, these component of food are called nutrients. तो ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये क्या होते हैं, ये फूड के कंपोनेंट हैं जो फूड में मिलते हैं। ठीक है, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। All living organisms require food. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, कोई भी हो, सबको खाना चाहिए, दे ऑल रिक्वायर फूड। तो अभी तक एक चीज़ जो हमने समझी पॉइंट वन, वो है न्यूट्रिएंट्स। देखो Nutrition अलग है, ये न्यूट्रिएंट्स है, ये क्या होते हैं, कंपोनेंट ऑफ फूड होते हैं। दूसरी चीज़, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सबको खाना चाहिए। देखो प्लांट अपना खाना खुद सिंथेसाइज कर सकते हैं, खुद प्रोड्यूस कर सकते हैं, खुद बना सकते हैं, लेकिन animals including humans can not, ये अपना खाना खुद नहीं बना पाते। They are dependent on plants for their food. ठीक है, प्लांट्स अपना खाना खुद बना लेते हैं, लेकिन इसमें भी वेरिएशन होती है, आगे पढ़ेंगे। लेकिन स्टिल हम एक नॉर्मल चीज़ बोलते हैं कि प्लांट्स अपना खाना बना लेते हैं, एनिमल्स नहीं बना पाते हैं। They get it from plants और एनिमल दैट ईट प्लांट्स। ठीक है, या तो वो जो भी एनिमल्स हो गए या ह्यूमन बीइंग हो गए, या तो वो अपना खाना प्लांट से लेते हैं या उन एनिमल से लेते हैं जो प्लांट्स को खाते हैं। ठीक है, अब कैसे, अब जैसे, अ, जो टाइगर है वो डायरेक्टली प्लांट नहीं खाएगा, लेकिन वो किसको खाएगा, डियर को खाएगा, जो किस पे डिपेंडेंट है, which is dependent on a plant.
Okay, thus humans and animals are directly और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्लांट। तो ये चीज़ समझने की है, चाहे ह्यूमंस हुए चाहे एनिमल्स हुए, ये सारे के सारे डिपेंडेंट हैं किस पे? प्लांट्स पे। अब यहाँ पे ना बीच-बीच में क्वेश्चन भी पूछे हैं कि बूझो जानना चाहता है कि जो प्लांट्स हैं वो अपना खाना कैसे बनाते हैं, plants prepare, how plants prepare their own food, इसके बारे में हम आगे अभी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले अब हम लोग Nutrition पढ़ते हैं। Nutrition वो मोड होता है, वो तरीका होता है जिससे कोई भी फूड को लेता है। अभी आगे देखेंगे, nutrient is different, nutrition is different. Plant are the only organisms that can prepare food for themselves. Plants अकलौते वो ऑर्गेनिजम्स हैं, वो जीव जंतु में आते हैं जो अपना खाना खुद बना सकते हैं। और क्या-क्या यूज करके? वाटर यूज करके, कार्बन डाइऑक्साइड यूज करके एंड मिनरल यूज करके। तो ये सारी चीजें यूज करके प्लांट्स अपना खाना खुद बना लेते हैं। The raw material are present in their surrounding. और जो भी चीजें उन्हें चाहिए होती है खाना बनाने के लिए, रॉ मटेरियल मतलब जो प्रिपेयर्ड नहीं है, जो बस ऐसे ही है, जिसको चेंज करना है, जिसको कन्वर्ट करना है। अब वाटर को वो यूज करेंगे और उसके बाद वो अपना खाना बनाएँगे, कार्बन डाइऑक्साइड को वो यूज करेंगे, उसके बाद वो कुछ और बनाएँगे, ठीक है। तो रॉ मटेरियल वो चीजें हैं जो उनके आसपास होती हैं, उनके सराउंडिंग में होती हैं और जो उनको जरूरी होती है खाना बनाने के लिए। The nutrients enable living organisms to build their bodies, to grow, to repair damaged part of their body and provide the energy to carry out the living process. Now कोई अगर पूछे आपसे कि न्यूट्रिएंट्स का फंक्शन क्या है, कोई भी पूछे आपसे कि न्यूट्रिएंट्स का फंक्शन क्या है, सबसे पहली बात तो जो बॉडी मेंटेन करने के लिए, बॉडी बिल्ड करने के लिए चाहिए होते हैं न्यूट्रिएंट्स, ठीक है। दूसरी चीज़ है टू ग्रो, बॉडी को ग्रो करवाने के लिए न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं। थर्ड है डैमेज पार्ट, अगर बॉडी में कोई भी पार्ट डैमेज है, चोट लग गई, कट लग गया, उसको रिपेयर करने के लिए न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है। And the fourth and most important part, कुछ भी काम करने के लिए, कुछ भी ए टू जेड आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? एनर्जी। तो वो फूड से तो आता है, लेकिन फूड में भी वो आपके न्यूट्रिएंट ही हैं जो आपको एनर्जी देते हैं। वैसे तो हर न्यूट्रिएंट का अलग-अलग फंक्शन होता है, बट अभी हम उसको अलग-अलग करके नहीं देख रहे हैं, ऊपर-ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है। अब देखो Nutrition, जब हम Nutrition की बात करेंगे, it is the mode of taking food by an organism, यानी कि ये क्या है, मोड है जिससे ऑर्गेनिज्म खाना लेता है, and it's Utilization by the body. तो आपसे कोई पूछे कि Nutrition का मतलब क्या है, तो आप बोलोगे वो एक तरीका है जिससे कोई भी ऑर्गेनिज्म खाना लेता है और दूसरी चीज बॉडी में यूटिलाइज करता है। The mode of nutrition in which organism make food themselves. देखो एक चीज बताती हूँ, बेसिक डिफरेंस से समझ लेना। ऑटो, ऑटो का मतलब है खुद, चलो हिंदी में रहने देती हूँ। ऑटो का मतलब हुआ खुद, जैसे कि आप घर पे हो, ठीक है, आपकी मम्मी कहीं गई हुई है, तो आपने क्या किया, आपने ब्रेड निकाली, बटर निकाला, खुद से लगाया, खा लिया। उस टाइम के लिए आप क्या हो, ऑटोट्रॉफिक हो, क्योंकि आप अपना खाना खुद बना रहे हो। शाम को आपकी मम्मी आ गई, ठीक है, अब दाल बनाई उन्होंने, चावल बनाए, रोटी बनाई, जो भी चीज़ें बनाई, या पनीर बनाया समझ लीजिए, तो उन्होंने खाना बनाया और आप उन पे डिपेंडेंट हो, तो वो हो गया हेटेरोट्रॉफ। ठीक है, तो ऑटोट्रॉफ हुआ और एक हेटेरो, सो दो हो गए। प्लांट्स को हम बोलते हैं autotroph because they can prepare their own food, they prepare their own food. और यहाँ पे ना ऑटोट्रॉफ दोनों को डिवाइड कर रखा है, auto is self, troph is nourishment. ठीक है, उसके बाद है animals and most other organism take in food prepared by plants. जो एनिमल्स होते हैं और दूसरे ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो वो खाना लेते हैं जो कि प्रिपेयर्ड किया हो प्लांट्स ने, या फिर अगर वो प्लांट्स को नहीं लेते, मतलब प्लांट्स को नहीं खाते डायरेक्टली, तो ऐसे एनिमल्स को खाते हैं जो प्लांट पे फीड करते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था टाइगर का, टाइगर खुद डायरेक्ट प्लांट नहीं खाएगा, बट क्या करेगा, डियर पे डिपेंडेंट है, विच इन, अ, मतलब जो फिर खाना खा, जो प्लांट्स को खाता है। ठीक है, ओके, यहाँ पे पहेली जानना चाहती है कि हमारी बॉडी खाना क्यों नहीं बना सकती, कार्बन डाइऑक्साइड से, वाटर से, मिनरल से, ये सबसे। अभी आपको धीरे सबका आंसर मिलेगा, बट पहले ये पढ़ते हैं, क्योंकि इसमें क्या करते हैं, ये क्वेश्चन पूछते हैं, उसके जस्ट नेक्स्ट टू पैराग्राफ में उसका आंसर लिखा होता है। नाउ अब देखो फूड फैक्ट्री, फूड फैक्ट्री क्या होती है कि जहाँ पे खाना बनता है। ठीक है, हम खाना खाते हैं बट कोई पर्टिकुलर, जैसे हमारा घर भी है, अब हमारे घर में खाना कहाँ पे बनता है, हमारे घर में ऐसा तो नहीं है कि ड्राइंग रूम में या फिर कोई और बाहर का कमरा है या एकदम गेट के बाहर सोफे पे खाना बनता हो। खाना कहाँ पे बनता है, एक पर्टिकुलर जगह जिसको हम किचन बोलते हैं। तो उसी तरह से जो प्लांट्स होते हैं उनकी जो फूड फैक्ट्री है वो कौन है, कौन है? ठीक है, अभी आगे पढ़ते हैं। नाउ ये कुछ क्वेश्चंस हैं, उसके आंसर हमें आगे मिलेंगे। बस इसने क्या लिखा है, leaves are the food factories of plants. क्या बोला है कि जो लीव्स होते हैं वो क्या होते हैं, फूड फैक्ट्री होते हैं, किसकी, प्लांट की। इसीलिए जो भी रॉ मटेरियल है, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड हो, कुछ भी हो, जरूरी है कि वो लीफ तक पहुँचे। उसके बाद Water and mineral present in the soil, जो वाटर है या जो मिनरल्स हैं जो सॉइल में प्रेजेंट हैं उनको एब्जॉर्ब कौन करेगा? लीव्स तक पहुँचाने के लिए कोई एक मीडियम होना चाहिए जो उनको ऊपर तक पहुँचा पाए। लीव्स ऊपर होती हैं और अगर नीचे भी होती हैं तो वो जो ग्राउंड के अंदर जो सॉइल है उसमें से कैसे एब्जॉर्ब करेगा? तो यहाँ पे वो फंक्शन किसका है? रूट्स का। सॉइल में से रूट्स एब्जॉर्ब करती हैं, then it is transported to the leaves. Carbon dioxide from air is taken in, यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है हवा में से, is taken in through the tiny pores present on the surface of the leaf. ध्यान से सुनिए, एयर में जो CO2 प्रेजेंट है, ये कार्बन डाइऑक्साइड एयर में प्रेजेंट है, ठीक है। अब इसको अगर प्लांट लेगा तो कोई एक, एक जरिया होना चाहिए ना, ऐसा तो नहीं कहीं से भी ले लेगा, देयर मस्ट बी समथिंग जहाँ से पर्टिकुलरली वो कार्बन डाइऑक्साइड को लेगा। So there are some tiny pores जो कि लीव्स की सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं, एंड ये जो पोर्स होते हैं ये सराउंडेड होते हैं विद गार्ड सेल, ठीक है। तो स-, और दूसरी चीज, इन पोर्स को हम लोग क्या बोलते हैं? वी कॉल देम स्टोमेटा। क्या बोलते हैं? स्टोमेटा। तो अभी हमने क्या देखा कि जो CO2 है उसको लेने के लिए there are tiny pores on the surface of the leaf and these pores ये क्या करते हैं? CO2 को लेने में हेल्प करते हैं। दूसरी चीज, ये पोर्स भी ना ऐसे नहीं होते, अगर ये पोर्स हैं तो ये आसपास दो सेल से सराउंड, मतलब इस तरह के सेल से सराउंड होते हैं जिसको हम बोलते हैं गार्ड सेल। आपको इसका डायग्राम भी दिखाती हूँ, जस्ट अ मिनट। चलिए ये देखिए, तो ये स्टोमेटल ओपनिंग है, ठीक है, ये स्टोमेटा है, but these are surrounded with guard cell. समझ आया? ओके। अब बूझो को जानना है कि जो वाटर और मिनरल रूट से एब्जॉर्ब हुआ है वो लीव्स तक कैसे पहुँचता है। देयर मस्ट बी सम मीडियम ना, कुछ होता है जिसके थ्रू वो पहुँचता है, उसको वेसल बोलते हैं। जस्ट नीचे की लाइन में देखो, water and mineral are transported to the leaves by the vessels which run like pipes. देखो जैसे घर में पानी जो चढ़ता है वो किसके थ्रू चढ़ता है? पाइप्स के थ्रू चढ़ता है ना, वैसे ही वाटर एंड मिनरल जो है वो ट्रांसपोर्ट होता है टू द लीव्स, लीव्स तक जाता है कैसे? वेसल्स के through, which run like pipes. और कैसे रन करता है वो? पाइप्स की तरह रन करता है थ्रू आउट द रूट, मतलब रूट में, रूट में ऐसे पाइप की तरह वो रन करता है और उसके बाद वो स्टेम से ब्रांच, मतलब ऐसे ऊपर होता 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 लीव्स तक सब कुछ पहुँचा देता है। They form a continuous path और passage for the nutrient to reach the leaf. वो क्या करते हैं? एक कंटिन्यूअस पाथ बनाते हैं या पैसेज। किसके लिए? क्यों बनाना है पैसेज? ताकि न्यूट्रिएंट्स लीफ तक पहुँच सके। मतलब सपोज ये आपका रूट्स हो गई, ठीक है, ये प्लांट है, मैं ऐसी बेसिक एग्जांपल दे रही हूँ, ये से मतलब कोई वो है। अब इसको इस यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट है इसको यहाँ पहुँचाने के लिए there must be some path, कोई रास्ता होना चाहिए ना। तो वही काम कौन करते हैं, वेसल्स करते हैं। वैसे तो आप आगे डिटेल में पढ़ोगे आगे के चैप्टर्स में, बट फिलहाल के लिए आपको इतना ही पढ़ना है। इनको हम क्या बोलते हैं, vessels. Now Paheli wants to know what, what is so special about the leaves that they can synthesize food but other part of the plants cannot. Okay, वो जानना चाहती है कि लीव्स के पास ऐसा क्या है जो बाकियों के पास नहीं है और जिसकी वजह से लीव्स अपना खाना बना सकती हैं। So they have chlorophyll. Chlorophyll जो होता है वो क्या करता है, आगे आंसर आएगा, सेम चीज है, क्वेश्चन पूछने के बाद आंसर आ, आ जाता है। लीव्स में एक ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं क्लोरोफिल। अब ये कैसे हेल्प करता है, it helps leaves to capture the energy of the sunlight. वो क्या करता है, लीव्स को हेल्प करता है कि वो एनर्जी जो सनलाइट की एनर्जी है उसे कैप्चर कर ले। This energy is used to synthesize food from carbon dioxide and water. और उसके बाद यही जो एनर्जी होती है वो कैसे यूज होती है, सिंथेसाइज करती है खाना किसमें से, कार्बन डाइऑक्साइड में से और वाटर में से। तो मेन चीज क्या हुई, क्लोरोफिल। इसलिए किसी और पार्ट में क्लोरोफिल नहीं होता, इसलिए कोई और पार्ट खाना नहीं प्रिपेयर कर पाता। Since the synthesis of food occurs in the presence of sunlight, it is called photosynthesis. क्योंकि जो ये सिंथेसिस ऑफ फूड है, खाना बनाने का जो काम है, ये सनलाइट की प्रेजेंस में होता है। It occurs in, uh, presence of sunlight, it is called photosynthesis. Photo, photo का मतलब क्या होता है, लाइट। सनलाइट की प्रेजेंस में कोई चीज बन रही है तो उसको क्या बोलेंगे, फोटोसिंथेसिस। अब उसने क्या बोला, इसीलिए हम, हमें मिल जाता है chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary. देखो ये वन टू थ्री फोर, ये बहुत एसेंशियल है किस चीज के लिए, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस पूरा करने के लिए। It is a unique process on the earth, मतलब बहुत यूनिक प्रोसेस है, इकलौता प्रोसेस है। द सोलर एनर्जी, जो सोलर एनर्जी है, सन की एनर्जी है, वो लीव्स कैप्चर करती हैं, उसके बाद वो प्लांट्स में स्टोर हो जाती हैं फूड की फॉर्म में। किस फॉर्म में, फूड की फॉर्म में। Thus, sun is the ultimate source of energy for all living organism. इसीलिए सन क्या है, अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी। तो मतलब कुछ भी कह लो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, सबकी एनर्जी एट द एंड कहाँ से आ रही है, सन से आ रही है।
ठीक है। Now, can you imagine the life, uh, sir, can you imagine life on earth in the absence of photosynthesis? No, we cannot. Now, in the absence of photosynthesis, there would not be any food. अगर फोटोसिंथेसिस नहीं हुआ तो फूड भी नहीं होगा, ठीक है, ऑब्वियसली बात है, क्या खाना बनेगा। The survival of almost all living organism, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो उसका सर्वाइवल डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिपेंडेंट होता है किस पे, जो खाना प्लांट्स बनाते हैं। मैंने बताया था, आप बोलोगे कि टाइगर तो नहीं खाता प्लांट्स को, बट टाइगर उस डियर को खाता है जो प्लांट्स को खाता है। So in any case plants and जो ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है ये बहुत ज़रूरी है। Besides oxygen which is essential for the survival of all organisms is produced during photosynthesis. तो होता क्या है, जो ये ऑक्सीजन है जो कि सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो यूज करते हैं, प्लांट्स इसको रिलीज करते हैं बट ये यूज करते हैं, उसमें क्या होता है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस होती है किस टाइम पे, ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। मतलब सी ओ टू लेते हैं और फोटोसिंथेसिस के टाइम पे they give out oxygen. In the absence of photosynthesis, अगर फोटोसिंथेसिस नहीं हुआ, खाने की भी प्रॉब्लम है, दूसरा ऑक्सीजन की भी प्रॉब्लम है, दोनों सप्लाई रुक जाएँगी एंड दोनों ही बहुत जरूरी है। During photosynthesis, chlorophyll containing cells of leaf in the presence of sunlight use carbon dioxide and water to synthesize carbohydrate. Photosynthesis के टाइम पे chlorophyll containing cells of leaves, वो सेल्स जिसमें क्लोरोफिल होता है, in the presence of sunlight, sunlight की प्रेजेंस में क्या करते हैं वो सेल्स, वो सेल्स कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं एंड वाटर को यूज करते हैं। उसके बाद क्या देते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। The process can be represented in an equation, और इस पूरे प्रोसेस को एक इक्वेशन से हम समझा सकते हैं, that is carbon dioxide water, carbon dioxide plus water मिला किसकी प्रेजेंस में, सनलाइट की प्रेजेंस में। कौन सा, कौन सी चीज है जो यूज कर रही है, क्लोरोफिल, और फिर क्या दे रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट, यानी ये फूड बन रहा है, ठीक है, प्लांट का फूड बन रहा है, एंड देन ऑक्सीजन, ये बाय प्रोडक्ट है। मतलब जब कोई चीज यूज हो रही है, बन रही है, कार्बोहाइड्रेट तो वो अपना खाना बना रहा है, लेकिन ऑक्सीजन उसको दे, वो रिलीज हो रही है, सब कुछ बनने के बाद ऑक्सीजन रिलीज हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे लीफ है, लीफ का एक सेक्शन हम पढ़ चुके हैं, गार्ड सेल हो गया, गार्ड सेल इधर दिखा दिया और स्टोमा बीच में दिखा दिया, ठीक है। अब थोड़ा सा और देख लेते हैं, यहाँ पे भी फोटोसिंथेसिस दिखाया है, प्लांट क्या ले रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है, ऑक्सीजन दे रहा है। दूसरी चीज क्लोरोफिल है लीफ में and water and mineral absorb हो रहे हैं, ओके, और लाइट एनर्जी।
During the process oxygen is released. इस पूरे फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के टाइम पे ऑक्सीजन रिलीज होती है, बनती है। और प्रेजेंस ऑफ स्टार्च, मतलब अगर किसी लीफ में, ये टेस्ट भी होता है, जब स्टार्च मिलता है तो वो ये दिखाता है कि वहाँ पे फोटोसिंथेसिस हुआ है। कैसे दिखाता है? क्योंकि स्टार्च क्या है? कार्बोहाइड्रेट है, और कार्बोहाइड्रेट कब बनता है? कौन से प्रोसेस के टाइम? जब फोटोसिंथेसिस होता है, है ना। तो फोटोसिंथेसिस जब होगा तो कार्बोहाइड्रेट बनेगा। कार्बोहाइड्रेट अगर लीफ में ऑलरेडी मिल रहा है, अगर हम देख पा रहे हैं, दैट मीन्स उस प्लांट के अंदर क्या हुआ है? फोटोसिंथेसिस हुआ है। Okay, Boojho has observed some plants with deep red, violet और ब्राउन लीव्स। अब बूजो ने देखा कुछ कलर्स, कुछ लीव्स के कलर जैसे कि डीप रेड हो गया, वॉयलेट, ब्राउन लीव्स। अब वो जानना चाहता है कि ये जो लीव्स हैं क्या इनमें भी फोटोसिंथेसिस हुआ है। Take two potted plant of the same kind. दो पॉटेड प्लांट लेने हैं सेम तरीके के, ठीक है। एक को डार्क में रखना, अगर डार्क में नहीं रख सकते तो एक ब्लैक बॉक्स में रख दो, और इन अ ब्लैक बॉक्स कितने घंटे के लिए? 72 आवर्स के लिए, ऑलमोस्ट तीन दिन। And the other in sunlight, दूसरे को सनलाइट में रख दो। फिर आप करोगे iodine test. Iodine test use होता है किसके लिए? अगर आप स्टार्च का टेस्ट करना चाहते हो, जैसे पोटैटो पे करते हो या किसी भी चीज़ पे करते हो, तो आयोडीन डालने से वो ब्लू कलर का थोड़ा सा वैसा कलर हो जाता है, है ना। तो हम आयोडीन टेस्ट को परफॉर्म कर रहे हैं, और हम क्यों परफॉर्म कर रहे हैं आयोडीन टेस्ट को? ताकि हमें पता चल जाए कि उसमें स्टार्च है कि नहीं है। अब हमें जो सिक्स्थ में किया था वही करना है, रिजल्ट्स अपने रिकॉर्ड करो। अब now leave the pot which was earlier kept in the dark in the sunlight for three to four days and perform the iodine test again on its leaf. जिस प्लांट को आपने अंधेरे में रखा था दोबारा से उसको लाइट में ले आओ, अगेन उसके ऊपर आयोडीन टेस्ट करो, फिर से रिजल्ट देखो, अपनी ऑब्जर्वेशन देखो। तो पहले जहाँ पे स्टार्च आपको नहीं मिला होगा डार्क में रखने के बाद, अब आपको रोशनी में रखने के बाद स्टार्च मिलेगा। और ऐसा क्यों होगा? ऐसा इसलिए होगा बिकॉज लाइट में रखने के बाद उसमें फोटोसिंथेसिस हो जाएगा। जब उसमें फोटोसिंथेसिस हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली उसमें क्या होगा, क्या होगा? स्टार्च बन जाएगा, फूड बन जाएगा, क्योंकि वो एक कार्बोहाइड्रेट है। The leaves other than greens also have chlorophyll. जो लीव्स होती हैं ग्रीन के अलावा उनमें भी क्लोरोफिल होता है। दैट डज नॉट मीन कि जो ग्रीन है बस उसी में क्लोरोफिल होता है, औरों में भी होता है, बट रेड, ब्राउन और ऐसे पिगमेंट मास्क कर लेते हैं। लाइक अगर यहाँ पे ग्रीन है तो उसके ऊपर क्लोरोफिल है तो उसको मास्क कर लेते हैं, कवर कर लेते हैं।
Photosynthesis take place in these leaves also. Photosynthesis in leaves में भी होता है, ठीक है। Now leaves of various colors. You often see slimy green patches in ponds or stagnant water bodies. आप क्या देखते हो? ग्रीन पैचेस देखते हो, स्लाइमी, जैसे कि काई काई सी जिसे हम बोलते हैं, कहाँ पे? वाटर बॉडीज में, जैसे कि लेक हो गई या कोई खड़ा हुआ थोड़ा सा पॉन्ड है, वहाँ पे आपको देखने को मिलता है। ये कैसे बनती हैं? एक ऑर्गेनिज्म है जिसकी ग्रोथ से ये बन जाती हैं, जिसको हम बोलते हैं एल्गी। क्या बोलते हैं? एल्गी। नाउ ये ग्रीन कलर की क्यों होती है? इनके अंदर भी क्लोरोफिल होता है, ये अपना खाना खुद बनाती हैं और इस वजह से ये क्या करती हैं, अपना खाना खुद बनाती हैं और ऑक्सीजन भी प्रोड्यूस करती हैं। प्लांट्स में, सॉरी, पानी में भी तो कोई ना कोई ऑक्सीजन बनाएगा ना, तो एल्गी भी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, but yes they are required. Okay, now एक और चीज़ है, synthesis of plant food other than carbohydrates. You have just learned that plants synthesize carbohydrate through the process of photosynthesis. आपने क्या देखा कि जो प्लांट्स होते हैं वो कार्बोहाइड्रेट को सिंथेसाइज करते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। कार्बोहाइड्रेट बनाया प्लांट्स ने किस प्रोसेस से? फोटोसिंथेसिस से। The carbohydrates are made of carbon, hydrogen and oxygen. Carbon, hydrogen and oxygen. These are used to synthesize other component of food such as protein and fats. मतलब कार्बोहाइड्रेट किस किस से बने हैं? कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से, और ये यूज होते हैं, ये चीज़ें यूज हो जाती हैं कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह, ताकि वो और कंपोनेंट और कंपोनेंट ऑफ फूड बना लें, जैसे कि protein and fats. But protein are nitrogenous substances which contain nitrogen. But ये जो प्रोटीन होते हैं ये क्या होते हैं? They are nitrogenous substances. Nitrogenous substances मतलब जिसके अंदर नाइट्रोजन है। From where do the plant obtain nitrogen? Question पूछा है, आंसर भी अपने आप देगा। Recall that nitrogen is present in abundance in gaseous form in the air. हमारे एयर में नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा है, अबेंडेंस मतलब बहुत ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है। लेकिन प्लांट्स नाइट्रोजन को जिस फॉर्म में नाइट्रोजन प्रेजेंट है ना, उस फॉर्म में एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। Soil has certain bacteria that convert gaseous nitrogen into a usable form and release it into the soil. तो ये थोड़ा काम का है। सॉइल में कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो गैसियस नाइट्रोजन यानी कि वो नाइट्रोजन जो हवा में है उसको चेंज करते हैं और उसको एक बेटर यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद उसको सॉइल में रिलीज करते हैं।
These are absorbed by the plants along with the water. जब ये वापस प्लांट्स में मतलब सॉइल में आ गए, फिर धीरे धीरे इनको प्लांट एब्जॉर्ब कर लेता है। किसके साथ एब्जॉर्ब करता है? वाटर के साथ। Also, you might have seen farmers adding fertilizers rich in nitrogen to the soil. आपने देखा होगा कि जो फार्मर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो फर्टिलाइजर्स, खाद, मिन्योर, ये सब चीज़ें डालते हैं सॉइल के अंदर। अब वो क्यों डालते हैं? वो फर्टिलाइजर्स में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन होता है, क्योंकि अगर डायरेक्टली भी प्लांट को नाइट्रोजन नहीं मिल पा रहा तो एटलीस्ट फर्टिलाइजर्स ऐड करने के बाद मिल जाए। In this way, the plants fulfill their requirement of nitrogen along with the other constituents. और इस तरह से प्लांट जो होते हैं वो अपनी रिक्वायरमेंट जो होती है ना नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट, उसको फुलफिल करते हैं और दूसरी चीज़ों को भी धीरे-धीरे फुलफिल कर लेते हैं। Plant can then synthesize proteins and vitamins. उसके बाद जब उनको नाइट्रोजन मिल गया, क्योंकि प्रोटीन बनाने के लिए दे नीड नाइट्रोजन, तो जैसे ही प्लांट को नाइट्रोजन मिला फिर वो प्रोटीन्स एंड विटामिन को सिंथेसाइज कर लेते हैं। समझ आया? नाउ अब हम लोग पढ़ने वाले हैं other modes of nutrition in plants, मतलब कि प्लांट्स के अंदर और कौन से मोड ऑफ Nutrition है। ऑटोट्रॉफिक हो गए, हमने पढ़ा हेट्रोट्रॉफिक मोड है, प्लांट्स बेसिकली अपना खाना खुद बनाते हैं तो वो तो ऑटोट्रॉफिक हुए, but there are many other plants जो कम्प्लीटली ऑटोट्रॉफिक नहीं है। क्यों नहीं है वो अब हम देखेंगे। There are some plant which do not have chlorophyll. कई ऐसे प्लांट्स हैं जिनके पास क्या नहीं है, जिनके पास क्लोरोफिल नहीं होता। They can not synthesize food, मतलब अगर उनके पास क्लोरोफिल नहीं होगा तो वो अपना खाना कैसे बनाएँगे, वो अपना खाना खुद नहीं बना पाते, इसीलिए सरवाइव करने के लिए वो कहीं से Nutrition लेते हैं। अब उन्होंने क्या बोला, like humans and animals, human की तरह और एनिमल, जैसे ह्यूमन और एनिमल अपना खाना कहीं और से लेते हैं, वो भी किस पे डिपेंडेंट होते हैं, दूसरी चीज़ों पे डिपेंडेंट होते हैं, दूसरों पे डिपेंडेंट होते हैं फॉर देयर फूड। और ऐसों को, मतलब इस मोड को जो वो यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ Nutrition. क्या बोलते हैं? Heterotrophic mode of nutrition, because they are dependent on others for their food. तो हम उनको बोलेंगे कि जो उनका मोड ऑफ Nutrition है वो हेटेरोट्रॉफिक है। Do you see a yellow wiry branch structure twining around the stem and branches of a tree? कई बार आते जाते हुए आपने देखा हो कि एक ट्री है, उसके ऊपर पूरे पे ना येलो येलो सा धागे धागे से गिरे हुए हैं, काइंड ऑफ, uh, प्रॉपर पूरा येलो स्ट्रक्चर है जिसने कवर कर रखा है। This is a plant called Cuscuta amarbel. इसे क्या बोलते हैं? कस्क्यूटा या अमरबेल बोलते हैं। It does not have chlorophyll. इस पे क्या नहीं होता, क्लोरोफिल नहीं होता। It takes readymade food from the plants on which it is climbing. वो क्या लेते हैं? Readymade food from the Plant. फिर से देखो, readymade food from the plant मतलब जिस प्लांट पे, जो बेसिकली होस्ट कहलाता है, जिस होस्ट पे वो लोग रहते हैं उसी से वो Nutrition को एब्जॉर्ब करते हैं। It takes readymade food from the plant on which it is climbing. The plant on which it climb is called the host. यानी कि समझ लीजिए एक प्लांट है यहाँ पे और जिसके ऊपर ये येलो काइंड ऑफ स्ट्रक्चर पूरा आया हुआ है, तो this one will be called host. जिस पे वो खुद रहते हैं उसको होस्ट बोलते हैं। The plant on which it climbs is called the host. Since it deprive the host of valuable nutrient, क्योंकि वो क्या करते हैं, वो होस्ट से जितने भी वैल्यूएबल न्यूट्रिएंट्स हैं वो छीन लेते हैं, ले लेते हैं। एक सेकेंड, कोई लाइन मिस हो गई I think. Since it deprives the host of valuable nutrient, मतलब वो होस्ट से बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल न्यूट्रिएंट ले लेते हैं। Cuscuta is called the parasite, मतलब क्योंकि वो क्या करता है, उसको पैरासाइट क्यों बोलते हैं? पैरासाइट की क्या एक फीचर होता है कि वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो भी होते हैं जिस पे भी वो फीड करता है उससे उसके Nutrition ले लेता है। तो उसको तो Nutrition मिल गया, लेकिन जिससे उसने लिए उसका तो नुकसान हो गया ना। तो पैरासाइट होते हैं those are dependent on the living organism. किस पे डिपेंडेंट होते हैं? लिविंग पे डिपेंडेंट होते हैं। Are we and other animal also a kind of parasite, मतलब क्या हम भी और दूसरे एनिमल्स भी पैरासाइट्स हैं? You should think about it and discuss with your teacher. मतलब वो कह रहा है कि हम भी तो लिविंग प्लांट्स पे डिपेंडेंट है, तो क्या हम हम एग्जैक्टली उस कैटेगरी में आते नहीं है, बट हम वो हैं भी, आप ये भी मान लो। Now Paheli wants to know whether mosquito, bedbug, lice and leeches that suck our blood are also parasite. Yes. The answer would be yes, yes. मतलब कि जो बेडबग्स हैं, लाइस हैं, लीचेस हैं, जो हमारे ब्लड पे सक करती हैं, हमारे बॉडी पे फीड करती हैं, वो पैरासाइट कहलाती हैं। Have you seen और heard of plant that can eat animal? क्या आपने ऐसे प्लांट्स के बारे में सुना है जो कि एनिमल्स को खा सकते हैं? There are a few plants which can trap insects and digest them. कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो कि इंसेक्ट्स को ट्रैप कर लेते हैं और उनको डाइजेस्ट कर लेते हैं। Is it not amazing? Such plants may be green और ऑफ सम अदर कलर। ऐसे प्लांट्स ग्रीन कलर के भी हो सकते हैं और दूसरे कलर के भी हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है look at the plant in figure 1.6। आप इस 1.6 में एक फिगर देख पा रहे हो, ये स्ट्रक्चर कैसा लग रहा है? It is looking like a pitcher. Pitcher एक काइंड ऑफ जग होता है जिसमें चीजें भर सकते हैं, ठीक है। तो पिचर लाइक और jug like structure is the modified part of the leaf. ये जो आपको ये दिख रहा है ना, ये रुको जस्ट अ मिनट, ये जो है ये, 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 ये क्या है? This is a modified part, मतलब लीफ है जो मॉडिफाइड हो गई है। The apex of the leaf form a lid which can open and close the mouth of the pitcher. Sorry, okay, उसने क्या बोला कि जो एपेक्स है लीफ का, मतलब जो कोना है, आप देख रहे हो ये बिल्कुल ये वाला कोना, मैं बता ही देती हूँ, एक मिनट, जस्ट अ मिनट।
राइट, ये जो है, जो एपेक्स है, एकदम कोना है लीफ का, वो क्या कर रहा है, आई डोंट नो, ये हैंग हो गया, रुको। हम्म, हम्म, हम्म। ओके, हाँ, वो लिड फॉर्म कर रहा है। लिड मतलब एक cover kind of, it is forming a cover kind of structure जो ओपन एंड क्लोज करता है माउथ ऑफ द पिचर। देखो ये रहा पिचर, ठीक है, पिचर के ऊपर ये स्ट्रक्चर जो है, जो ये एपेक्स एकदम कोना है, उसने एक लिड काइंड ऑफ स्ट्रक्चर बना लिया है जो उसको कवर कर लेता है टाइम आने पे। नाउ, uh, यहाँ पे क्या लिखा है, inside the pitcher there are hair which are directed downwards. मतलब कि पिचर के अंदर, पिचर के अंदर यहाँ पे क्या है, हेयर है जो कि नीचे की तरफ है, डायरेक्टेड डाउनवर्ड्स, थोड़ा नीचे की तरफ है। When an insect lands in the pitcher, जब एक इंसेक्ट पिचर में लैंड करता है, ठीक है, फिर से सुनो, जब एक इंसेक्ट पिचर में आता है, the lid closes and the trapped insects get entangled into the hair. यानी तब क्या होता है, लिड अपने आप बंद हो जाती है, लिड क्लोजेस, और जो ट्रैप्ड इंसेक्ट्स होते हैं वो हेयर में एंटेंगल फंस जाते हैं। तो इंसेक्ट आया पिचर में, अपने आप ही हेयर मूव हुए तो उसको सेंसेशन हो जाती है कि कुछ आया है, तो फटाफट से बंद कर लेता है, ठीक है। The insect is digested by the digestive juices secreted in the pitcher, और फिर वो इंसेक्ट डाइजेस्ट हो जाता है। कौन डाइजेस्ट करता है? वो डाइजेस्टिव जूसेस जो कि पिचर प्लांट में सीक्रेट हुए हैं, वो उसको पूरा डाइजेस्ट कर लेते हैं एंड उसके न्यूट्रिएंट सारे एब्जॉर्ब हो जाते हैं। Such insect eating plants are called insectivorous plant. ऐसे इंसेक्ट को खाने वाले जो प्लांट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट बोलते हैं। वो जो कि इंसेक्ट्स को खाते हैं, we call them insectivorous plants. Is it possible that such plants do not get all the required nutrient from the soil in which they grow? उसने क्या बोला कि क्या ये पॉसिबल है कि प्लांट्स को, अ, वो सारे न्यूट्रिशन ना मिले सॉइल में से जो उसको चाहिए? यस, इट इज पॉसिबल कि उसको वो सारे न्यूट्रिएंट ना मिले। ओके, यहाँ पे एक बूझो पूछ रहा है कि पिचर प्लांट ग्रीन है, इसका मतलब उसके पास फोटोसिंथेसिस के लिए क्लोरोफिल है, तो वो अपना खाना क्यों बना, मतलब वो इंसेक्ट्स पे फीड क्यों करता है? कुछ न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने के लिए जो उसको वहाँ से नहीं मिलते सॉइल में से, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए वो इंसेक्ट को खाता है। ओके, क्लियर हुआ? एक मिनट और रुको। सेप्रोट्रोफ्स, देखो एक वर्ड होता है पैरासाइट, ठीक है, एक वर्ड होता है सेप्रोट्रोफ। पैरासाइट्स जो होते हैं ना, ये होते हैं लिविंग पे फीड करने वाले। सेप्रोट्रोफ्स के साथ ऐसा नहीं है। आपने कई बार देखा होगा कि वेजिटेबल्स या फिर आपने पैकेट्स देखे हो मशरूम के, किसके मशरूम के आपने पैकेट्स देखे होंगे। उसके बाद एक मिनट, और आपने ये भी देखा होगा कि ये अम्ब्रेला लाइक पैचेस ये दिख रहा है, ये वाला अम्ब्रेला लाइक पैचेस हैं जो मॉइस्ट सॉइल में, गीली सॉइल में या जो वुड सड़ रही होती है, रॉटिंग वुड, उस पर ग्रो कर जाते हैं। कौन से सीजन में? रेनी सीजन में। Let us find out what type of nutrient they need to survive and from where they get them. एक और चीज़ जो जानने की है कि वो कि क्या किस टाइप के न्यूट्रिएंट्स उनको चाहिए सर्वाइव करने के लिए और कहाँ से उनको मिलते हैं। नाउ बूजो को जानना है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स अपना न्यूट्रिएंट कहाँ से लेते हैं जबकि उनके पास माउथ नहीं है एनिमल जैसा। They are not green plants, उनके पास ग्रीन प्लांट्स मतलब क्लोरोफिल नहीं है कि वो अपना खाना खुद बना लें। They do not have mouth, तो वो अपना जो फूड है फाइनली वो कैसे बनाते हैं। इस एक्सरसाइज में आपको कुछ नहीं करना, क्या करना है, एक ब्रेड का पीस लेना है, उसके बाद उसको गीला कर देना है पानी से, उसको छोड़ देना मॉइस्ट वार्म प्लेस में फॉर टू थ्री डेज और until until fluffy patches appear on them, जब तक उस पर बहुत फ्लफी से पैचेस ना आ जाए। What is the colour of these patches? In patches का कलर क्या है? Observe the patches under a microscope. ये जो पैचेस आएंगे ग्रीन से, कई बार ब्लैकिश भी होते हैं, इनको आपको माइक्रोस्कोप के अंडर ऑब्जर्व करना है। अब देखो, ये जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, इनको हम बोलते हैं fungi. They have a different mode of nutrition, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये अब जैसे इस ब्रेड पे ये फंजाई ग्रो हुआ है, ठीक है, देखो एक मिनट रुको, अब इस ब्रेड पे ये फंजाई ग्रो हुआ है तो क्या होगा, ये न्यूट्रिएंट को इस ब्रेड पे से एब्जॉर्ब कर लेगा। This mode of nutrition in which organism take in nutrient from dead and decaying matter is called saprotrophic nutrition. मतलब कि ये मोड ऑफ Nutrition जिसमें ऑर्गेनिज्म न्यूट्रिएंट लेता है, किससे लेता है, डेड एंड डिकेइंग मैटर से, इसको हम बोलते हैं सेप्रोट्रोफिक Nutrition. फिर से सुनो, दिस मोड ऑफ Nutrition, ये जो मोड ऑफ Nutrition है जिसमें ऑर्गेनिज्म न्यूट्रिएंट ले रहा है, बट किससे ले रहा है, डेड एंड डिकेइंग से, जो ऑलरेडी डेड है या जो सड़ रहा है। अ, जो आपके पैरासाइट्स थे, they do not care about कि भैया वो जिंदा है, वो तो जिंदा से न्यूट्रिएंट लेते हैं, बट इनके साथ क्या है, ये न्यूट्रिएंट किससे लेते हैं, डेड एंड डिकेइंग से। And such organism with saprotrophic mode of nutrition are called saprotroph. ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर क्या होता है, सेप्रोट्रोफिक मोड ऑफ Nutrition, मतलब किस पे फीड करते हैं, डेड और डिके पे, ऐसों को हम बोलते हैं सेप्रोट्रोफ्स। फंजाई कई बार पिकल्स पे ग्रो कर जाती है और लेदर पे, क्लोथ्स पे, डिपेंड ये भी करता है कि वेदर कैसा है। जब वेदर बहुत ही ज़्यादा वार्म है, वार्म भी कह लो, वार्म भी नहीं ह्यूमिड है, मतलब हवा में बहुत ज़्यादा पानी है, तब ऐसा होता है।
Okay, during the rainy season they spoil many things. जब बहुत ज़्यादा बारिश हो रही होती है ये बहुत सारी चीज़ों को स्पॉइल कर देते हैं। अपने पेरेंट्स से आप पूछ सकते हैं कि कैसे फंगस वगैरह उस टाइम पे लगती थी, ठीक है। नाउ ये जो फंगल स्पोर्स होते हैं ना, ये नॉर्मली हवा में प्रेजेंट होते हैं, they are present in air. When they land on wet and warm things they germinate and grow. जब यानी वो किस पे लैंड करते हैं, वेट एंड वार्म थिंग्स पे, तो वो जर्मिनेट करते हैं एंड ग्रो करते हैं। Now can you figure out how we can protect our things from getting spoiled. Now क्या आप अब प्रिडिक्ट कर पा रहे हो कि हम अपनी चीज़ों को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं कि वो सड़े ना, मतलब स्पॉइल होने से कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Some organisms live together and share both shelter and nutrient. कई ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो साथ में रहते हैं, लिव टुगेदर, और उसके बाद वो शेल्टर एंड न्यूट्रिएंट शेयर करते हैं। मैंने हमेशा ये एग्जाम्पल दिया, मैं फिर से दे देती हूँ। समझ लीजिए आप क्लासरूम में बैठे हैं, आप कोई एक चीज़ नहीं लाए हैं, ठीक है, कौन सी चीज़ नहीं लाए हैं आप, कोई एक ऐसी चीज़ नहीं लाए हैं जो आपका फ्रेंड लाया है, और आपके पास ऐसी कोई चीज़ है जो आपके फ्रेंड के पास नहीं है, तो आपका एक पीरियड हुआ जिसमें आपको वो चीज़ की ज़रूरत है, तो फाइनली यू डिसाइडेड कि हम दोनों शेयर कर लेंगे, मतलब जो मेरे पास नहीं है वो तुम ले लेना, जो तुम्हारे पास नहीं है मैं ले लूँगा। उस पीरियड में आप दोनों ने वो चीज़ शेयर करी और सबसे अच्छी बात है दोनों को फ़ायदा हुआ, नुकसान किसी को नहीं हुआ, डांट किसी को नहीं पड़ी और दोनों का काम निकल गया, ठीक है। तो इसने क्या बोला, this relationship is called symbiosis. और ऐसे रिलेशनशिप को जिसमें दोनों को फायदा होता है, we call such relationship symbiosis. क्या बोलते हैं, सिम्बायोसिस बोलते हैं। अब दोबारा देख लेते हैं। For example, certain fungi live inside the roots of the plant. कई ऐसी फंग-, फंजाई होती हैं जो रूट्स में रहती हैं। कहाँ रहती हैं, रूट्स ऑफ द प्लांट्स में। The plants provide nutrient to the fungus. ये जो प्लांट होता है ये फंगस को न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है, न्यूट्रिएंट। इन रिटर्न देखो, प्लांट ने फंगस को न्यूट्रिएंट दिया, उसके बदले में फंगस उस प्लांट के लिए वाटर एंड कुछ चीज़ों को क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। मतलब, अ, दोनों के अंदर एक ऐसी म्यूचुअल काइंड ऑफ रिलेशनशिप है कि दोनों एक दूसरे की ज़रूरतों को समझ रहे हैं, दोनों को। अब देखो ये तो फिर भी आपका सिम्बायोसिस है। अब नेक्स्ट जो हम पढ़ने वाले हैं, लाइकेंस होता है, ठीक है। लाइकेंस में क्या होता है, एक एल्गी होता है, एक फंजाई होता है। एल्गी फंजाई को खाना बना के देता है, फंजाई उसके लिए धीरे-धीरे चीज़ों को एब्जॉर्ब करता है। नाउ इसने क्या बोला, ये क्या होता है, अ क्लोरोफिल कंटेनिंग पार्टनर। इसमें एक क्लोरोफिल किसके अंदर है, एल्गी के अंदर। तो जो लाइकेन है उसमें क्लोरोफिल कंटेनिंग वाला पार्ट कौन है, एल्गी है, और एक फंगस, दोनों साथ में रहते हैं। तो उसके अंदर ठीक है। The fungus provide shelter, water and mineral to the alga. और ये जो फंगस होता है वो शेल्टर प्रोवाइड करता है, वाटर प्रोवाइड करता है एंड मिनरल प्रोवाइड करता है किसको? एल्गा को। क्या क्या प्रोवाइड करता है? Shelter, water and mineral to the alga. And in return the alga prepare and provide food to the fungus. और उसके बदले में क्या होता है, जो एल्गा होता है वो फूड प्रोवाइड करता है फंगस को। फंगस ने क्या दिया? घर, पानी और मिनरल उसको एब्जॉर्ब करके दिए या जैसे भी दिए। एल्गा उसके बदले में उसको खाना प्रोवाइड करता है। आई एम होपिंग ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। लास्ट के टॉपिक पे ऑलमोस्ट आ चुके हैं, इसको भी पढ़ लेते हैं, बहुत इजी टॉपिक है। तो ये चैप्टर हमारा एक ही क्लास में पूरा हो जाएगा। इसके नेक्स्ट पार्ट में या कुछ टाइम में इसके क्वेश्चन आंसर्स, वैसे इस पे ऑलरेडी एक वीडियो है तो कोशिश करूँगी कि कुछ बीच के क्वेश्चन डालूँ, ना कि सारे के सारे जो वो क्वेश्चंस जो हो चुके हैं, ठीक है। और जो हो चुके हैं वो आपको 7th Class playlist में मिल जाएंगे। 7th Class Science playlist में जाइए, वहाँ मिल जाएगा। उसके अलावा अगर हिस्ट्री देखना है उसकी एक प्लेलिस्ट है, Civics देखना है उसकी प्लेलिस्ट है, इंग्लिश देखनी है उसकी अलग प्लेलिस्ट है, सबकी अपनी अपनी प्लेलिस्ट है। ये मैंने दोबारा इसलिए स्टार्ट किया बिकॉज जब मैंने वीडियोज़ बनाई थी तब वो इतनी क्लियर नहीं थी, वॉइस की प्रॉब्लम थी, प्लस थोड़ा स्क्रीन भी बार बार मूव कर रहा था। तो फाइनली दिस इज़ नाउ थोड़ा सा बेटर क्वालिटी है उन फोटो उन, अ, चैप्टर से, तो इनको देख सकते हैं जो लोग जिन्होंने पहले भी ये चैप्टर पढ़ रखा है। How nutrients are replenished in the soil, जो ये न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सॉइल में कैसे रिप्लेनिश होते हैं। Have you seen farmers spreading manure और फर्टिलाइजर्स इन द फील्ड, मतलब क्या आपने देखा है कि जो फार्मर्स होते हैं वो खाद और फर्टिलाइजर्स जो होते हैं, फर्टिलाइजर्स किस लिए डाले जाते हैं ताकि जो गुणवत्ता है सॉइल की, जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी है वो बेटर हो जाए, बिकॉज जो चीज़ें उनको नहीं मिल रही वो हम ऊपर से डालते हैं। या फिर गार्डनर्स जो माली हमारे घर में आते हैं वो भी लॉन्स में या पॉट्स में डाल के जाते हैं। अब आप जान, अ, जानना चाहते हो कि ऐसा क्यों होता है। हमने पढ़ा कि जो प्लांट्स होते हैं वो मिनरल और न्यूट्रिएंट कहाँ से एब्जॉर्ब करते हैं, सॉइल में से। अब जब वो बार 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 एब्जॉर्ब करते रहेंगे, इमेजिन आप एक कॉ-, कॉफ़ी पी रहे हो या सूप पी रहे हो या कुछ भी पी रहे हो, आप उसको खाते रहोगे तो ख़त्म तो होगा ना। तो सेम वे में जो अमाउंट ऑफ सॉइल है वो डिक्लाइन होने लगता है, कम होने लगता है। Fertilizers and manure contain nitrogen such as nutrient such as nitrogen, potassium, phosphorus etcetera. तो क्या होता है, फर्टिलाइजर्स एंड मैन्योर्स दोनों उनके अंदर होता है न्यूट्रिएंट जैसे कि नाइट्रोजन, पोटेशियम, फॉस्फोरस। ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं इनको टाइम टू टाइम हमें ऐड करवाना होता है। These need to be added from time to time to enrich the soil. We can grow plants and keep them healthy if we can fulfil the nutrient requirement of plant. हम क्या कर सकते हैं, प्लांट्स अच्छे रहेंगे, अच्छे से ग्रो करेंगे अगर उनकी जो भी न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट है वो हम उन्हें दे दें तो।
Usually crop plant absorb a lot of nitrogen. जो क्रॉप प्लांट्स होते हैं, ठीक है, जो यानी आपकी जो ये क्रॉप्स होती है ना एग्रीकल्चर फील्ड में, एक तो ट्रीज होते हैं जो हमारे धान, गेहूँ, चावल, जितनी भी चीज़ें हैं, जो कुछ भी है, these things required a lot of nitrogen and soil become deficient in nitrogen. Deficient मतलब सॉइल के अंदर कमी आ जाती है, हिंदी में भी लिख देती हूँ, कमी आ जाती है। You learn that though nitrogen gas is available in plant in air, भले ही एयर में नाइट्रोजन गैस बहुत ज़्यादा है, लाइक बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या होता है, प्लांट्स इसको यूज़ नहीं कर सकते। They can use carbon dioxide. Like वो जिस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड को डायरेक्टली यूज़ कर लेते हैं, प्लांट्स डायरेक्टली नाइट्रोजन को यूज़ नहीं कर सकते, इवन इफ नाइट्रोजन इतनी ज़्यादा है। उनको एक नाइट्रोजन को जो चाहिए ना, वो सॉल्यूबल फॉर्म में चाहिए। तो बैक्टीरियम है एक राइजोबियम नाम का, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को लेता है, उसको कन्वर्ट करता है एक यूजेबल फॉर्म में, मतलब जिस फॉर्म में प्लांट उसको यूज कर सके। But rhizobium can not makes it own food, but rhizobium अपना खाना, खुद का खाना नहीं बना सकता। So it often lives in the roots of gram, peas, moong, beans and other legumes and provide them with nitrogen. तो अब क्या होता है, ये जो राइजोबियम है वो अपना खाना खुद नहीं बना सकता, तो वो आ, ये जो प्लांट्स हैं जैसे कि ग्राम हो गया, मटर हो गया, इनकी ना उसमें रहता है, जो रूट्स होती हैं उसमें रहना शुरू कर देता। In return the plants provide food and shelter to the bacteria. और इसके बदले में क्या होता है, प्लांट प्रोवाइड करता है फूड एंड शेल्टर बैक्टीरिया को। किसको? बैक्टीरिया को। They thus have a symbiotic relationship. इसलिए इनके बीच में क्या रिलेशन है, सिम्बायोटिक। सिम्बायोटिक मतलब दोनों प्लस प्लस, दोनों को फायदा हो गया। This association is of great significance for the farmer. और ये बहुत ही अच्छी, मतलब फायदेमंद एसोसिएशन है फार्मर्स के लिए। They can reduce the use of nitrogen fertilizers. मतलब जिन प्लांट्स में, जिन क्रॉप्स में ऑलरेडी लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं, there are leguminous plant already present in in crops और प्लांट्स, वहाँ पे उनको न्यूट्रिएंट या फर्टिलाइजर्स बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती। नाउ जो पल्सेस हैं वो हमें लेग्यूमिनस प्लांट से ही मिलती हैं। इस चैप्टर में आपने पढ़ा कि जो प्लांट्स हैं वो ऑटोट्रॉफ हैं। क्या पढ़ा आपने? जो प्लांट्स हैं, most of the plant they are autotroph. Only कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो पैरासिटिक हैं, सेप्रोट्रोफिक हैं या फिर इंसेक्टिवोरस हैं। Okay, they derive nutrition from other organisms. All animals are categorized as heterotroph since they depend on plant and other animals for food. तो जितने भी एनिमल्स हैं वो कैटेगराइज्ड हैं किस तरह से, heterotroph as they depend on plant and other animal for food. ऐसा कोई एनिमल या कोई आपने वो देखा है कि ह्यूमन बीइंग जो खाना खुद बना लेता है। खाना ख-, बनाने से मतलब शाही पनीर बनाना नहीं, खाना बनाने से मतलब है कि आप रॉ मटेरियल जो चाहिए वो मिल जाएंगे, कि एट द एंड हम सब चीज़ें प्लांट से ही लेते हैं ना, तो वो चीज़ उसने बोली है। Now can we say that the insectivorous plant are partial heterotroph? कहने को तो कुछ भी कह लो, बट ठीक है, अभी के लिए इतना ही छोड़ देते हैं। कुछ कीवर्ड्स हैं, ये आपको, आप पढ़ लोगे आपको क्लियर हो जाएंगे। Autotrophic, chlorophyll, heterotroph, host, insectivorous, nutrient, nutrition, parasite, photosynthesis, saprotroph, saprotrophic and stomata. Stomata सबको याद होगा, जिसमें से कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं, ये वो टाइनी पोर्स होते हैं। तो we are done with this chapter and इस सीरीज का ये पहला चैप्टर है 7th क्लास के लिए जो सीरीज स्टार्ट करी है। इसमें मैंने इस चैप्टर को पूरा कवर किया है, बहुत ही डिटेल में कवर किया है, ठीक है। कई कई ब्रेक तो मुझे लेने पड़ गए ताकि ये चैप्टर कंप्लीट हो जाए आपका। तो आ, ये चैप्टर हो गया है। अब मैं क्या करना चाह रही हूँ कि अभी तो वैसे पहले मैं पहले चैप्टर कवर करूंगी, फिर क्वेश्चन आंसर्स भी डालना शुरू करूंगी। वैसे मैंने ऑलरेडी ये सारे चैप्टर कवर कर रखे हैं, but this series is focused कि भाई जिन्होंने पहले पढ़ा बट थोड़ा क्लियर नहीं हुआ because of the audio quality, video quality, अब थोड़ा ढंग से क्लियर हो जाए। तो अच्छे से समझ आया अगर कोई भी टॉपिक तो फटाफट से लाइक करना है, इसको शेयर भी कर दो और कमेंट कर दो तो बहुत ही अच्छी बात है। मुझे बताओ क्या चीज़ और देखनी है, कौन सा चैप्टर देखना है, फीडबैक दो ताकि मैं और ऐसी वीडियो बना पाऊँ, ठीक है। वरना 7th क्लास की प्लेलिस्ट बनी हुई है, 7th साइंस, सोशल स्टडीज़ के तीनों सब्जेक्ट और इंग्लिश, तो आप उसको जाके देख सकते हैं। Okay, thank you so much, I will see you next time.